Hello guys welcome to my new video. आज की वीडियो में हम बात करेंगे how to join e sports career. तो गाइस ई स्पोर्ट्स कैरियर आज के टाइम पे इंडिया में बहुत काफ़ी ग्रो कर चुका है और काफ़ी ग्रो आगे भी करेगा। अभी मान लो आप अपना थर्टी फोर्टी परसेंट ही ग्रो हुआ है, बाहरी कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा है भाई ये ई स्पोर्ट्स। जैसे अपन बाकी मैचेस लेते हैं, जैसे क्रिकेट है, फुटबॉल है, ये जितने ग्रो हुए हैं उतना ही अपना ESPORTS भी ग्रो होगा। तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप ये कैसे ज्वाइन कर सकते हो, आपको किस टाइम पे ये ज्वाइन करना चाहिए, जब भी आप ज्वाइन करोगे तो आपको क्या-क्या करना पड़ेगा ज्वाइन करने के लिए। तो गाइस ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। गाइस आज के टाइम पे काफ़ी लोग हैं, काफ़ी यंगस्टर्स हैं जो अभी ESPORTS को ज्वाइन करना चाहते हैं। उनको पता है भाई आप गेम खेलोगे, आप गेम में इतना अच्छा खेलते हो तो आपको उसके पैसे मिलेंगे और आप टूर्नामेंट जीतोगे। तो गाइज़ ये ही है ESPORTS। काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस है, काफ़ी कंपनी है जो आजकल ESPORTS के टूर्नामेंट्स करवा रही है। जैसे तो गाइज़ आप लोग मुझे बोलोगे कि भाई तू तो अभी ESPORTS में ज्वाइन किया है नया नया, तुझे क्या पता। तो गाइज़ ये मैं आपको वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, मैंने काफ़ी लोगों को ऑब्जर्व किया है, काफ़ी बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस है उन उनको देखा है मैंने, और जो काफ़ी नई नई टीम्स बन रही है उनको देखा है, और जो अभी ESPORTS कैरियर में घुस चुके हैं उन लोगों को ऑब्जर्व किया है। तो गाइज मैं इन सब को मिला के आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि आपको कैसे ज्वाइन कर सकते हो और आपको क्या-क्या फ़ायदा होगा, क्या-क्या आपको करना पड़ेगा। तो भाई ESPORTS ज्वाइन करने के लिए आपके अंदर पहले तो टैलेंट होना चाहिए भाई। जो गेम आप चूज़ करना चाहते हो, जैसे कि अभी के टाइम पे पबजी काफ़ी अच्छा चल रहा है, तो अगर आपको वो चूज़ करना है एज ए ESPORTS में तो आपको वो अच्छा तो आना ही चाहिए, उसमें स्किल्स होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि भाई आप अच्छे अच्छे बड़े प्लेयर से कॉम्पीट कर सकते हो। और भी गाइज काफ़ी गेम्स है, पीसी गेम्स है, वैलोरेंट अभी आ रहा है, नया नया आया है ये गेम, ये भी अच्छा चलेगा, इसके भी टूर्नामेंट्स होंगे और ये भी, इससे भी आप ESPORTS ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइज आपको पहले तो एक अपना गेम फिक्स करना पड़ेगा कि भाई मैं इसमें अच्छा हूँ तो ये वाला मुझे करना है और इसके थ्रू मुझे ESPORTS में जाना है। तो गाइज पहले आप एक गेम डिसाइड कर लेना जिसमें आप अच्छे हो, सबसे पहले तो आपको ये करना है। तो गाइस अभी मान लो आपने अपना पबजी चूज़ किया कि भाई मैं मुझे पबजी में करियर बनाना, आगे कंपटीशन खेलना है, ESPORTS में जाना पबजी के थ्रू। तो गाइस आपको अगर आपके पास टीम है तो भाई बहुत अच्छा है, आप उनके साथ ग्राइंड करो, कस्टम्स खेलो। अगर आप सोलो हो तो भाई आपको पहले एक टीम ढूंढनी पड़ेगी। तो गाइस काफ़ी ऐसे डिस्कॉर्ड सर्वर्स है जो जिनमें चैनल होता है फाइंड प्लेयर्स के नाम पे, तो वहाँ पे आप जाके आप जैसे ही लोग होते हैं, आप जैसे ही टीम्स के लोग होते हैं जो स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं, उनके साथ आप बात कर सकते हो। आप उनके साथ खेल के देखो कि भाई आपका कैसा जम रहा है। अगर आपका नहीं जम रहा सही तो आप दूसरी टीम में भी जा सकते हो, या फिर उन्हीं में से कोई एक आप ढूंढ लेना। तो गाइज़ ESPORTS में जाने के दो तीन तरीके हैं। तो गाइज़ मैं आपको सारे तरीके बताऊंगा, कैसे लोगों ने ज्वाइन किया है, किस तरीके से ज्वाइन किया है, मैं आपको सब बताऊंगा। तो गाइज़ एक तरीका है कि आप अपनी टीम को कस्टम्स खिलवाओ, सारे T three, T two, T one, villager esports के टी वन खिलवाओगे तो आप वैसे ही अच्छी टीम्स में आ गए अगर आप टी वन तक पहुँच जाते हो तो उनमें।
गाइस दो तरीके के कस्टम होते हैं, एक होता है अनऑफिशियल, एक होता है ऑफिशियल। ऑफिशियल ऑफिशियल में क्या होता है, जो अच्छे अच्छे होते हैं नाम, जिनका अच्छा नाम होता है, जैसे विलेजर स्पोर्ट्स, वॉरमेनिया, ऐसे वाले कस्टम, अगर आप उनमें खेलते हो और टी वन में पहुंच जाते हो तो भाई आपका अच्छा वाला नाम हो जाएगा, आपको सब जानने लग जाएंगे, क्योंकि उसमें काफ़ी बड़ी बड़ी टीम्स आती है। और गाइस दूसरा है, आपको पहले अनऑफिशियल के टी वन तक पहुंचना पड़ेगा, फिर ऑफिशियल के टी थ्री, टी टू, फिर ऐसे आपको धीरे धीरे चढ़ना पड़ेगा ऊपर। तो गाइस ये है एक तरीका अगर आप जाना चाहो तो। और गाइस एक सबसे अच्छा तरीका कि भाई आपके पास टीम है, अच्छी सिनर्जी बनी हुई है आपकी अपनी टीम के साथ, तो गाइस आप क्या कर सकते हो, जो पी एम सी ओ के होते हैं टूर्नामेंट, PUBG MOBILE के ऑफिशियल टूर्नामेंट्स होते हैं, जैसे अभी पी एम आई एस हुआ, अभी अभी P M C O fall split के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, तो गाइस आप ये वाले खेलो सीधा, थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करो, ग्राइंड करो, फिर आप ये खेलो। अगर आप इसमें अच्छा खेलते हो, आपका नाम आता है, अच्छी रैंक आती है, आप फाइनलिस्ट या फिर क्वार्टर ऐसे रैंक आती है आपकी, तो गाइस आपका अच्छा नाम हो जाएगा, आपको अच्छी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन मिलेंगी जो आपको सैलरी भी देंगे, डिवाइस भी देंगे और रहने के लिए बूट कैंप देंगी जहाँ पे आप अपनी टीम के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो। तो गाइस एक तरीका तो ये है कि आप भाई जो PUBG MOBILE के ऑफिशियल टूर्नामेंट्स है उसमें आप करो। और गाइस ये थर्ड जो तरीका है यार, ये वैसे अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी लोग इस तरीके से भी गए हैं कि भाई आपके पास अगर स्किल्स हैं, आपका ये सब नहीं करना कि भाई मैं पहले ये वाले टूर्नामेंट, छोटे टूर्नामेंट खेलूँ फिर बड़े, तो गाइस आपकी अच्छे बड़े लोगों से दोस्ती होनी चाहिए। देखो साफ बात, वो आपको फिर सपोर्ट कर सकते हैं। आपका अगर यूट्यूब चैनल है काफ़ी बड़ा जिसमें मिलियंस में आपके फॉलोअर्स हैं, तो गाइस आपको भी तब भी आपको स्लॉट्स मिल जाएंगे आराम से, जो विलेजर्स स्पोर्ट्स है और इन सब में आपको आराम से स्लॉट मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको ऐसे करना है तो भाई आप ऐसे भी कर सकते हो। वैसे तो ये तरीका अच्छा नहीं है कि भाई अपने नाम के दम पे आप स्लॉट्स ले रहे हो या फिर अपना ई स्पोर्ट्स कैरियर स्टार्ट कर रहे हो। काफ़ी लोग ऐसे भी करते हैं, लेकिन मैं आपको नाम तो नहीं बताऊंगा, आप समझ ही जाओगे खुद ही। तो गाइस एक तरीका ये भी है। तो गाइस तीन तरीके हो गए ऐसे ई स्पोर्ट्स ज्वाइन करने के। तो गाइस यही तीन चार तरीके हैं जिससे कि आप ई स्पोर्ट्स को ज्वाइन कर सकते हो। हर गेम में ऐसा ही होता है गाइस, तो आपको हर गेम पे लागू कर सकते हो कि आपको फ्री फायर में अगर आपको करना है या फिर कोई दूसरे गेम्स में करना है, तो गाइस उसमें भी यही तरीका होता है। आपको अच्छा खेलना पड़ेगा, आपको रिकग्नाइज होना पड़ेगा और बड़ी बड़ी टीम्स के सामने आपको खेलना पड़ेगा, तब आप आराम से जो ऑफिशियल टूर्नामेंट्स होते हैं गेम की तरफ से वो भी आपको जीतने पड़ेंगे या फिर उनमें रैंक लानी पड़ेगी अच्छी। तो गाइस आप उस तरीके से भी कर सकते हो। गाइस इन्हीं ही एक तरीकों को अपना के अपने जो अभी आज आज के टाइम पे हम जो टीम्स देख रहे हैं वो इन्हीं तरीके में से एक को अपना के अभी इतना बड़ा बने हैं। तो गाइस आप भी बन सकते हो अगर आप चाहते हो, आपके पास टीम है, स्किल्स है, तो आप भी आप कर सकते हो। तो गाइस अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे चैनल को, and thank you so much for tuning in.